नमस्कार, हिमाचल बुलिटिन में आपका स्वागत है, पेश हैं आज के समाशार अधिक्षता करते हुए कहा कि साहित्य महात्वपून है, क्योंकि ये पाठक की बौधिक शमता को भढ़ाता है, तथा समाज को इस दुनिया को देखने का एक अलग नजर्या प्रदान करता है। समय पर दिये जाने जाहिए। उन्होंने कहा कि प्रदेश के कलाकार, राजे के सम्रिध सांस्कृतिक संग्रह के सरक्षन में एहम भूमिका निभा रही हैं। मुख्यमंजर ने कहा। आप सब लोग आज की इस परस्थिती में भी बहुत बड़ा जोगदान समाज में दे रहे हैं। ताकि हमारी संस्कृति भी जीवित रहे हैं। और संस्कृति जीवित रहने के साथ साथ में हमारे अपनी कला, अपनी संस्कृति को देश और दुनिया के सामने बेहतर गंशे हम उसका प्ष्थिती करने कर सके। दुनिया भी जाने देश भी जाने ह। और उसके साथ साथ में हमारी जेनरेशन हैं, हमारी पेडी हैं। वो भी इस संस्कृति के साथ जूड़ी रहे। और संस्किति के साथ साथ में जो हमारे बहुत सारे ऐसे कला का जो कला कितियों के मातियों से हिमाचिर परदेश को अलग पैचान देने में अपना लोग दाम दे रहे हैं। उनको भी आज केस जो मैं हलात में उनको भी समान दे सकते हैं। उस लिष्टी से मैं सभी को आप सब को बहुत बहुत बढ़ाई भी देता हूं और शुकामनें भी देता हूं जो मुझे इस बात की पुसंता है कि कि माचल पदेश चोटा पदेश होने के बाप्रूत भी अभी हाल ही में जब पूरे देश बर में पदमशी देने की अगर बात आई। तो हमारे देश के यश्यस भी पदान मंति जी ने 26 जन्वरी को जो हमारे दो ऐसे महनुद है हमारे पदेश के जो तालूप रखते हैं समद्ध रखते हैं उनको समानित करने की दिशा में हिमाचल को ये समान हासित हुआ है उसके दिशने में आदिन परखते हैं श्रीमति ललिता वकीर जो को पदमशीर कोश्कार से सम्मानित किया गया ये अमारे लिए अच्यनत प्रसंता का विशे है जिनने चंबा रुमाल को राष्ट्री स्थर पर ये नहीं अंतर राष्ट्री स्थर पर भी पहचान कराने में अपने जोगता है और उसी तरह से मुझे इस बात की प्रसंता है कि पदमश्रीय अवाट के साथ जो है विद्य और कराकार भी है और उनको बेसमाने किया और जिमाजर जैसे छोटे प्रांत के लिए दो सब्माने एक साथ मिलना एक वक्त मिलना ये हमारे लिए सथ मुझे में बहुत बढ़ी प्रसंता है अब बहुत मत अपूल कारे कर रहे हैं और इस कारे को और आगे बढ़ाई आप सबैब नहींगा आदमी कब तक रहेगा ये आदमी के हाथ में नहीं है लेकिन आदमी क्या करके गया है वो सबैब क्यों है वो इतिहास का हिस्सा बन करके रहे है तो मैं समझता हूँ वो बात ज़्यादा मत अप्ति है मुख्यमंचरी ने साहित्य के क्षेत्र में उतकरिष्ट युगदान के लिए आचारय केशव शर्मा को वर्ष 2017 तथा डॉक्टर ओसी हांडा को वर्ष 2018 के लिए भारत रतन अटल बिहारी वाजपई शिखर साहित्य सम्मान से सम्मानित किया इसी प्रकाश श्री मोहन राठ को कला केक्षेत्र में उतकरिष्ट युगदान के लिए वर्ष 2017 तथा चंबा रुमाल को भढ़ावा देने के लिए श्रिमती दिनेश कुमारी को वर्ष 2018 के लिए महाराजा संसार्शंद शिखर कला सम्मान प्रदान किया गया प्रतेक पुरुसकार विजेता को एक एक स्थानिय उत्यव को भढ़ावा देने और युवाओं को स्वरोजकार की प्रती प्रेरित करने के लिए आरम की गई मुख्यमंत्री स्वाबलंबन योजना प्रदेश में बहुत लोग प्रिया हुई है इस योजना के तहत उत्यम स्थापित करने के लिए सर्कार द्वारा जैराम ठाकुर सरकार की मुख्यमंत्री स्वावलंबन योजना बड़ी कारगर सावित हो रही है। इस योजना का मुख्य लक्ष इस्थानी उद्यम को बढ़ावा देना और युवाओं को स्वरोजगार की ओर प्रेरित करना है ताकि वो नौकरी मांगने के बजाए देने वाले बने। अपना उद्यम शुरू करने की राह में पूझी सबसे बड़ी बाधा होती है। इसकी विवस्था कहां से की जाए यह बड़ी चुनावती होती है। स्वावलंबन योजना के जरिये सरकार ने युवाओं की यह चिंता दूर कर दी है। राज के 18-45 वर्ष के ऐसे युवा जो बेरोजगार हैं वह एक करोड रुपए तक का प्रोजेक्ट लगा कर स्वारोजगार शिरू कर सकते हैं। उद्यम लगाने के लिए सरकार 60 लाग रुपए तक के प्लांट और मशीनरी के निवेश पर 25 फीसद अनुदान दे रही है। मैंने यहां पंताखाटी शिमला में माचल की पहली प्रैविट क्रिकेट अकैडमी ओपन की है। जो हमारा स्वाब लंबन योजना, मुख्यमंत्री स्वाब लंबन योजना कर रहा है। हमको इस लोन मिलने के अनुसार हमने यह अकैडमी ओपन की है। मुख्यमंत्री स्वावलंबन योजना के तहत मैंने ये लोन लिया था जिसके थूँ ये एक छोटी सी बेकरी को ली है चोटा शिमला में ही और ये एक अच्छी योजना है जिससे सरकार यंग्स्टर्स को मोटिवेट कर रही है कुछ अपना करने के लिए इंडबेंड बनने क हिमाचल की जादा से जादा बेटियां अपना उद्यम खड़ा करके आत्म निर्भर बन सकें इसके लिए स्वावलंबन योजना में महलाओं के लिए अनुदान की राशी 30 फीसद देने का प्रावधान किया गया है विद्वाओं के लिए यह अनुदान 35 फीसद है योजना के तहस साथ लाक रुपए तक के रिंड पर सरकार तीन साल के लिए पांच फीसद की ब्याज सबसिडी प्रणान करेगी साथ योद्यम लगाने के लिए सस्ती दरों पर जमीन दिलाने में भी मदद की जा रही है रोजगार सरजन से जुड़ी इस योजना के तहट बैंकों की ओर से चार हजार से अधे इकाईया सुईक्रत की गई हैं इनमें 651 करोड रुपए का निवेश होगा और करीब 11,000 लोगों को रोजगार मिलेगा अपने वादे के मुताबिक सरकार अब तक स्थापेद दो हजार सतावन उद्यमों को 121.70 करोड रुपए का अनुदान दे चुकी है वितवर्ष 2021-22 में सरकार ने इस योजना के तहट 100 करोड रुपए की सबसेड़ी देने का प्रावधान किया है इसके जरिये 2000 नई इकानिया इस्थापित की जाएंगी जिन में 5000 लोगों को रोजगार देने का लक्ष रखा गया है यह योजना कितनी आकरशक है इस बात का अंदाजा इसी से लगाया जा सकता है कि मुख्यमंत्री जैराम ठाकुर स्वैम कह चुके हैं कि यदि इस तरह की योजना उनके युवाकाल में होती तो वह राजनीती में ना आकर स्वरोजगार शिरू करते यदि आप बेरोजगार हैं और कुछ करने का जज़बा है तो स्वाव लंबन योजना के जरिये अपना स्टार्ट अप खड़ा करके बड़े उद्यमी बन सकते हैं मैं बहुत खुश हूँ कि मेरे इस योजना का पूरा लाब उठाया और प्रदेश सरकार ने पूरा संयोग दिया और जो अद्योग विभाग है पूरा संयोग दिया सभी अधिकारों का वही था है स्वास्तेबं परिवार कल्यान विभाग द्वारा दो पहर दो बजे जारी बुलिटन के नुसार प्रदेश में कोरोना संक्रमन की जाच के लिए आज 1812 लोगों के सैंपल ये गए जिनमेंसे 246 लोगों की रिपोर्ट नेगेटिव पाई गई है जबकि 1494 लोगों की रिपोर्ट आना बागी है अभी तक 42,88,531 लोगों की जाच की जा चुकी है जिनमेंसे 40,19,215 सैंपल की जाच नेगेटिव पाई गई है प्रदेश में कुल 2,67,811 लोगों में कोरोना वाइरस के संकर्मन की पुष्टी हुई है जिन मेंसे 2,55,593 लोग इस बिमारी से ठीक हो चुके हैं और 8,233 विक्ती उपचाराधीन है इस संक में इतना ही कल फिर होगी मुलाकात दीजे जाजत नमस्कार